Dear students, welcome to our channel Study 86. Today we will study pauli exclusion principle. तो pauli exclusion principle के बारे में आज जानकारी लेंगे। According to this principle, it states no two electrons in an atom can have identical set of four quantum numbers. इस नियम के अनुसार दो इलेक्ट्रॉन्स का एक एटम में कभी भी क्वांटम, सभी क्वांटम नंबर, फोर क्वांटम नंबर बराबर नहीं होते। किसी एटम में यदि दो इलेक्ट्रॉन हैं तो उन दो इलेक्ट्रॉन्स के चारों क्वांटम नंबर कभी भी बराबर नहीं हो सकते। तो कैसे देखिए, the maximum number of electrons in S subshell is two. S subshell में दो इलेक्ट्रॉन होते हैं, पी सबसेल में छः इलेक्ट्रॉन होते हैं और डी के अंदर दस इलेक्ट्रॉन और एफ सबसेल में चौदह इलेक्ट्रॉन फिल किए जा सकते हैं। pauli exclusion principle जो है इसकी खोज 1925 में हुई थी। Wolfgang Pauli discover the principle that governs the arrangement of electron in many electrons atoms. इसने वुल्फगैंग पॉली ने 1925 में इसको प्रिंसिपल को दिया था। तो इसकी खोज 1925 में की गई थी। The pauli exclusion principle states that no two electrons in an atom can have the same set of four quantum numbers N, L, M और S. There are four quantum numbers. Principal quantum number N, azimuthal quantum number L. तो ये जो चार क्वांटम नंबर हैं, इन चारों क्वांटम नंबर N, L, M और S की कभी भी वैल्यू इक्वल नहीं होती। For a given orbital thus electron value of N, L, M and S are fixed. इनकी जो एन, एल, एम की वैल्यू जो होती है वो फिक्स होती है, जबकि एस की वैल्यू क्या होती है, पॉजिटिव और नेगेटिव। या तो पॉजिटिव हो सकती है, ये स्पिन को बताता है एस, तो पॉजिटिव या फिर नेगेटिव। दस if you want to put more than one electron in an orbital, यदि किसी ऑर्बिटल में हम एक से ज़्यादा इलेक्ट्रॉन रखना चाहते हैं and satisfy the pauli exclusion principle, तो उसको pauli exclusion principle satisfy करना पड़ेगा। Our only option is to assign different values of S to those two electron. तो हमें उसकी दो दोनों डिफरेंट वैल्यू लेनी पड़ेंगी इलेक्ट्रॉन की। मान लीजिए एक इलेक्ट्रॉन ऊपर हमने ले लिया डायरेक्शन, तो दूसरे इलेक्ट्रॉन की डायरेक्शन नीचे लेनी पड़ेगी। तो अपोजिट इस तरह से डायरेक्शन लेनी पड़ेगी जो कि स्पिन को बताते हैं ये दोनों इलेक्ट्रॉन, और स्पिन को एस इलेक्ट्रॉन दिखाता है, स्पिन क्वांटम नंबर एस दिखाता है। तो स्पिन बताता है ये ऊपर या नीचे, पॉजिटिव या negative. We can know that there can be only two S value possible for electron. किसी इलेक्ट्रॉन के लिए केवल दो पॉसिबल वैल्यू हो सकती हैं, या तो ऊपर या नीचे। We conclude that an orbital can hold a maximum of two electron. किसी भी ऑर्बिटल में दो से ज़्यादा इलेक्ट्रॉन हम फिल नहीं कर सकते, या तो इस तरह से या फिर इस तरह से फिल करेंगे। They must have opposite spin, और उनकी स्पिन हमेशा अपोजिट होती है। इन दोनों की स्पिन हम ऊपर नहीं रख सकते इस तरह से, ये गलत तरीका है, और हम इसकी दोनों की स्पिन नीचे भी नहीं कर सकते। ये राइट है, ये रॉन्ग है दोनों। तो इस तरीके से आप इसको फिल करेंगे। तो देखिए यहाँ पर कुछ क्वांटम नंबर दिए गए हैं, एन, एल, एम, एल और एस। सब सेल दी गई हैं, टोटल सब सेल और टोटल सेल। अब देखिए सबसे पहले हम लेते हैं two S orbital. Two S में देखिए N is equal to two होता है दोनों केसेस में, एल की वैल्यू जीरो होती है एस के केस में, हमें पता है। यदि यहाँ टू है तो एन की वैल्यू दो होगी, और एल हमेशा एस ऑर्बिटल के लिए जीरो होता है, एस के लिए जीरो होता है एल, और एम जो है वो भी जीरो होता है, एम वो भी जीरो। अब स्पिन क्वांटम नंबर यदि इसके लिए पॉजिटिव हाफ है, पॉजिटिव वन बाई टू है, तो इसके लिए नेगेटिव वन बाई टू होगा। तो इसको ध्यान में रखें। देखिए इसमें क्या है, पी के अंदर, पी में छः सबसेल होती हैं, छः इलेक्ट्रॉन भरे जा सकते हैं, तीन सबसेल होती हैं, तो तीनों के अंदर दो दो इलेक्ट्रॉन फिल किए जाते हैं। तो तीन के अंदर ऐसे फिल कर सकते हैं हम, मान लीजिए एक दो तीन ऐसे हैं, तो दो इलेक्ट्रॉन इसमें भरे जा सकते हैं। पहले ऊपर स्पिन दिखाएंगे, फिर नीचे दिखा सकते हैं इसे। तो इस तरह से छः इलेक्ट्रॉन फिल किए जाएंगे। अब देखिए यहाँ सबके लिए एन टू है, इन सबके लिए एन की वैल्यू दो है, सबके लिए दो है, क्योंकि N is equal to two है, N is equal to two है, टू पी है तो एन टू होगा। और एल की वैल्यू एक होती है किसके लिए, पी ऑर्बिटल के लिए, तो एन की वैल्यू देखिए एक है, बिल्कुल सही है। एम की वैल्यू इसके लिए एक होगी, इसके लिए एक होगी, इसके लिए जीरो जीरो, ये माइनस वन हो जाएंगी। अब देखिए क्या है, यदि हम इन दोनों को ले, यहाँ स्पिन देखिए, यहाँ तीनों क्वांटम नंबर सेम है लेकिन ये डिफरेंट है। प्रिंसिपल क्या कहता है, चारों के चारों इक्वल नहीं हो सकते, क्वांटम नंबर इक्वल नहीं हो सकते। यदि तीन इक्वल है तो चौथा अनइक्वल होगा। तो देखिए इनकी स्पिन अलग है, ये प्लस है, ये प्लस का है, ये माइनस का है। इसी तरह से अब देखिए सेकंड में यहाँ देखिए, यहाँ भी ये तीनों ही इक्वल हैं स्टार्टिंग वाले, लेकिन ये डिफरेंट है। और इसी तरह से आगे दो में भी ऐसा ही है। और ऊपर भी हमने यही देखा था एस ऑर्बिटल के अंदर, इसमें भी तीनों फर्स्ट वाले इक्वल थे लेकिन ये अनइक्वल था। तो ये जो प्रिंसिपल है यही बताता है कि सभी क्वांटम नंबर कभी भी इक्वल नहीं हो सकते। एक हीलियम का केस हम लेते हैं। हीलियम के केस में क्या है, हीलियम के केस में ऑर्बिटल फिल करते हैं, इलेक्ट्रॉन की स्पिन देखते हैं। इसमें इलेक्ट्रॉन की स्पिन कैसे दिखाई जाती है, तो ये हीलियम देखिए, इसमें दोनों ऊपर दिखाए गए हैं, दोनों की डायरेक्शन ऊपर है जो कि गलत है। दोनों की डायरेक्शन यदि नीचे कर दे तो भी गलत तरीका हो जाता है। तो हमेशा इलेक्ट्रॉन इस तरीके से फिल किए जाते हैं। अगर ऊपर वाला पॉजिटिव हाफ स्पिन दिखाता है तो नीचे वाला नेगेटिव हाफ स्पिन को दिखाएगा, नेगेटिव हाफ इसकी वैल्यू होगी। तो ये था आपका pauli exclusion principle.